ठीक है जी, मैं तो कहीं नहीं गई ओम प्रकाश बिश्नोई, मैं कहीं नहीं गई भाई, आप लोग रेगुलर नहीं होते। चलिए कोई बात नहीं सौरभ, आपकी अटेंडेंस ले ली मैंने। ठीक है बच्चे, कोई बात नहीं। अच्छा, एक वो स्टूडेंट था कल, एक बच्चे ने कल की वीडियो पे एक डाउट क्रिएट किया हुआ था, कोई नाम क्या था उस बच्चे का, एम ए करके कोई नाम था, है वो बच्चा? वो अगर है वो स्टूडेंट तो बताइए, मैं उसका डाउट क्लियर कर देती हूँ। नहीं, बिल्कुल भी लेट नहीं है भाई, हम तो टाइम पे ही हैं। आरजे कृष्णा नहीं है लेट भाई। एक बच्चे का डाउट था एम ए, अगर वो स्टूडेंट है तो इट्स ओके, बता दो मुझे, मैं आपका डाउट क्लियर कर देती हूँ। ये राहुल, तुम्हारा क्या क्वेश्चन था भाई? कल की वीडियो पे सिर्फ एक बच्चे ने क्वेश्चन डाला हुआ था, उसका डाउट मैं अभी क्लियर करूंगी। राहुल, आपने कोई क्वेश्चन नहीं पूछा, यहाँ पे पूछा था, हो सकता है वो स्किप हो गया हो। मैंने आपको बोला हुआ है कि जब क्लास ख़त्म हो जाती है तो लास्ट में ऑफलाइन कमेंट कर दिया करो कि मैडम मेरा ये डाउट है, मैं डेफिनेटली आपका डाउट नेक्स्ट क्लास में क्लियर करूँगी करूँगी। ठीक है, कोई बात नहीं। राठौर संतोष, आप न्यू हो, वेलकम हेयर, अगर आप न्यू हो कोई बात नहीं। अच्छा देखिए, आई डोंट थिंक कि वो स्टूडेंट है, अगर होता तो अब तक रिप्लाई आ जाता, तो उसका डाउट जो है हम अपने टॉपिक के बाद क्लियर करते हैं, क्योंकि वो इस टॉपिक से थोड़ा सा हटके डाउट है। एम ए, आपने कहा भी था कि मेरा क्वेश्चन इग्नोर मत करना, बिल्कुल भी नहीं करा, आप खुद ही नहीं आए हो। चलिए देखिए, कल हमने बात करी थी इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफॉर्मर की। आ जाइए, आ जाइए, फटाफट से जुड़ो, अपने बस फ्रेंड सर्कल को बुलाओ, दोस्तों को बुलाओ, ताकि हम क्लास स्टार्ट करें। चलिए भाई, कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं भाई, नए चैनल हो। चलिए देखिए, कल हमने बात करी थी इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफॉर्मर की। इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफॉर्मर में मैंने आपको बताए थे क्या, सीटी और पीटी। मैंने आपको सीटी पीटी के फायदे भी बताए थे, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट इसमें जो एक हमारा टॉपिक रह गया था, चार से पांच पॉइंट बताने हैं मुझे आपको, तीन से चार पॉइंट बताऊंगी, वो पॉइंट लिख लेने हैं आपने। क्या कि सीटी और पीटी में, ध्यान से सुन लेना, सीटी और पीटी में कुछ डिफरेंस है।
सीटी और पीटी में कुछ ना कुछ डिफरेंस है, वो डिफरेंस देख लीजिए क्या है। पॉइंट बना के लिखवाऊंगी, लिख लेना, ठीक है। अ, थोड़ा लेवल डाउन करें। देखो बच्चे, ये जो क्लास चल रही है आरजे कृष्णा, ये जेई की क्लास है, इसमें आपका लेवल डाउन नहीं कर सकते। यूपीपीसीएल के लिए अगर आपकी हाईली रिक्वायरमेंट है तो मैंने पहले भी कहा था, आप vivek sir की क्लास में एक बार बोल दीजिएगा, मैं भी उनसे बात कर लूँगी। आप वहाँ पे अपना हवा, सर को रिक्वेस्ट करके यूपीपीसीएल की सेपरेट क्लासेस चलवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको वहाँ पे थोड़े कम लेवल का पढ़ा दूँगी, कोई इशू नहीं है, लेकिन यहाँ पे मुझे थोड़ा हाई लेवल रखना पड़ेगा, ठीक है भाई। अच्छा चलिए अब देखिए कि आपको क्या बता रही हूँ, सीटी और पीटी में कुछ डिफरेंसेस हैं, वो डिफरेंसेस क्या है लिखते चलना। और एक बच्चे ने कल ये भी बोला था कि मैडम आप ना लिखा करो। बच्चे मैं पूरा, बहुत बड़े-बड़े पॉइंट्स होते हैं, शॉर्ट में पॉइंट होते हैं मैं लिख देती हूँ, जो बड़े-बड़े पॉइंट्स होते हैं उनको वर्बली बोलना ही बेटर रहता है, तो आप उस वीडियो को दो बार देख के लिख लिया करो तो बेटर रहेगा। बोलती मैं बिल्कुल क्लियर ही हूँ, ऐसी कोई लैंग्वेज यूज़ नहीं करती जो आप लोगों की समझ में ना आए, ठीक है। अच्छा देखिए, सबसे पहला मेन डिफरेंस क्या है, आपके पीटी को क्या है, पीटी को as a parallel transformer consider किया जा सकता है और सीटी को as a series transformer consider किया जाता है। तो इस पॉइंट को बोल रही हूं, लिख लेना कि the potential transformer may be considered as a parallel transformer with its secondary near under open circuit condition. ठीक है, लिख लेना, ध्यान से लिख लीजिए। The potential transformer may be considered as a parallel transformer with its secondary nearly under open circuit conditions, whereas current transformer may be thought as a series transformer. ठीक है, एक ये पॉइंट क्लियर हुआ, series transformer under short circuit conditions. ठीक है, क्लियर है। क्या बोला है कि पोटेंशियल ट्रांसफार्मर को as a parallel transformer consider किया जाता है अंडर ओपन सर्किट कंडीशन, और इसमें सीटी को क्या किया जाता है, as a series सीरीज ट्रांसफार्मर कंसीडर किया जाता है अंडर शॉर्ट सर्किट कंडीशन। ठीक है, एक ये बात क्लियर हुई। दूसरा इसमें मेन पॉइंट क्या लिखना है, लिखिए नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, the primary current in a CT is independent of secondary circuit condition while the primary current in PT depends on the secondary burden. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लिख लीजिए। क्या बोल रही हूँ कि सीटी में जो प्राइमरी करंट होगा, ये आईपी, सीटी में जो प्राइमरी करंट होता है ये आपका सेकेंडरी सर्किट के इंडिपेंडेंट है, लेकिन पीटी का प्राइमरी करंट आपके सेकेंडरी सर्किट पे डिपेंड करता है। ठीक है, हाँ जी बिल्कुल होगा CRO स्टार्ट। पहले ध्यान से देख लो, इनमें ये सिर्फ तीन चार पॉइंट बताने हैं। एक पॉइंट ये बताया, दूसरा आपको क्या बताया है, आईपी जो है इंडिपेंडेंट होता है, इंडिपेंडेंट ऑफ सेकेंडरी सर्किट, लेकिन इसमें क्या है, पीटी में आईपी प्राइमरी करंट जो है डिपेंड करता है। एक ये पॉइंट क्लियर हुआ, ठीक है। ये भाई मयंक भाई आप न्यू स्टूडेंट हो भाई, ऐसे ये बीच का टॉपिक चल रहा है, बीच में डिस्टर्ब नहीं करो। मैं आपको मेजरमेंट पढ़ा रही हूँ, मेरा नाम क्या है क्या नहीं, मेरी सारी डिटेल जो है ये आपके इस पे लिखी हुई है। टॉपिक सब्जेक्ट हमारा मेजरमेंट चल रहा है, टॉपिक हमारा सीटी इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर चल रहा है, सीटी पीटी जो कि मेजरमेंट में यूज़ होते हैं, आपको बता दिया था। और सीटी पीटी में डिफरेंस क्या है, सिर्फ यही रह गया, यही तीन चार पॉइंट कल की क्लास के जो रह गए थे वो आज पूरे कर रही हूँ। ठीक है, ऐसे बीच में आओगे पूछोगे तो बार बार नहीं हो पाएगा। ठीक है स्वाति आपका रह गया, आप एक बारी दोबारा देख लीजिएगा। नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, नेक्स्ट पॉइंट सुनना भाई, जो प्रॉपर बच्चे नोट्स बना रहे हो, क्योंकि मुझे पता है काफ़ी सारे स्टूडेंट्स रेगुलर हैं और नोट्स बना रहे हैं, उनके लिए मैं ये लाइनें बोलती हूँ। चलिए नेक्स्ट थर्ड पॉइंट देखिए, in a potential transformer full line voltage is impressed upon its terminal.
Is impressed upon its terminal, whereas a CT is connected in series with one line and a small voltage exists across its terminal. ध्यान से सुन लेना भाई, नोट्स भी साथ साथ बनवा रही हूँ, दोबारा सुन लो। Third point, in a potential transformer full line voltage is impressed upon its terminal, ठीक है, but in a CT with one line and a small voltage exist across its terminal. देखो क्या कह रहा है ये तीसरे पॉइंट में कि पीटी में क्या होता है कि पूरी की पूरी लाइन वोल्टेज उसके टर्मिनल्स पे आपको मिलेगी, पूरी की पूरी लाइन वोल्टेज आपको पीटी के टर्मिनल्स पर मिलती है। लेकिन सीटी में क्या होता है, सीटी आपका सीरीज में कनेक्ट होता है तो स्मॉल वोल्टेज उसके टर्मिनल्स पर मिलती है। ठीक है भाई, सीटी का क्या मतलब, सीटी में क्या है कि बिल्कुल वेरी स्मॉल वोल्टेज जो है इसके टर्मिनल्स पर ऑब्टेन होगी। क्लियर है? अच्छा, नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट लिखिए, under normal operation line voltage is nearly constant. Under normal operation line voltage is nearly constant and therefore flux density and hence exciting current of a potential transformer varies only over a restricted range. But in CT, primary current and excitation of a CT vary over a wide limits. ठीक है, ये भी सुन लो। ये चौथा पॉइंट क्या कहता है कि इसमें जो सीटी में एक्साइटेशन करंट होगा, सीटी में जो आपका एक्साइटेशन करंट होगा और प्राइमरी करंट होगा वो वेरी करेगा एक वाइड रेंज में, लेकिन पीटी में एक्साइटेशन करंट जो है वो वेरी करेगा एक स्मॉल रेंज में। इसको सिर्फ इतना याद रख लो, ठीक है। ध्यान से सुन लीजिए क्या कह रही हूँ कि चौथा डिफरेंस क्या है सीटी पीटी में। सीटी में जो एक्साइटेशन करंट है वो वेरी करता है ओवर अ लार्ज रेंज, एक वाइड रेंज पे, लेकिन पीटी में जो उसका एक्साइटेशन करंट होगा वो वेरी करेगा विद इन अ स्मॉल रेंज। ठीक है, बात समझ में आई? देखो जिनको इंग्लिश कम समझ में आती है मैं उनके लिए समझा हिंदी में भी रही हूँ, लेकिन नोट्स जो है भाई वो तो भाई देखो टेक्निकल के नोट्स इंग्लिश में बनाओगे तो बहुत अच्छा रहेगा, जेई लेवल पे तो बहुत बढ़िया, इसीलिए बोलती इंग्लिश में हूँ। ठीक है भाई, समझाती हिंदी में ही हूँ।
मोन, मोनोटेक मेजरमेंट में आपके सात से आठ क्वेश्चन पूरे आते हैं, आठ से नौ भी हो जाते हैं जेई में। अब ये समझ में आ गया भाई सीटी और पीटी में फर्क क्या है। अच्छा, ये क्लियर हो गया। अब एक चीज, ये टॉपिक खत्म होने जा रहा है इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर का, तो इस पे जो एक डाउट था एक बच्चे का, मैं वो अब क्लियर कर देती हूँ। मुझे नहीं लग रहा वो बच्चा है इस टाइम पे, जो भी मेरे साथ चौंतीस बच्चे अभी जुड़े हुए हो, इन चौंतीस में अगर वो एम ए, बच्चे का नाम था एम ए, उसने कल की वीडियो में आ, पूछा था क्वेश्चन एक, अगर वो बच्चा है तो सुन लो, मेरे को बता देना, नहीं है तो भाई आप ऑफलाइन जब भी देखो तो देख लेना, ये सुन लीजिए, उस सबके लिए बेनिफिशियल है। कईयों को इसका आंसर पता भी होगा, कईयों को नहीं पता, जिनको नहीं पता वो सुन लो। एक बच्चे ने, मैंने कल आपको जब ये इंस्ट्रूमेंटेशन ट्रांसफार्मर आपका स्टार्ट करा था तब मैंने आपको बोला था कि ट्रांसफार्मर एक स्टैटिक डिवाइस है। तब मैंने क्या बोला था कि ट्रांसफार्मर एक स्टैटिक डिवाइस है जिसमें आपका जो क्या काम आता है कि आपकी वोल्टेज या करंट को कम या ज़्यादा करने के, स्टेप अप या स्टेप डाउन करने के काम आता है एट कांस्टेंट फ्रीक्वेंसी। ठीक है, ये बात बोली थी। तो स्टैटिक डिवाइस का मतलब बताया था क्या होता है कि इसके अंदर कोई भी रोटेटिंग पार्ट नहीं है। तो उस बच्चे ने बोला, क्वेश्चन अच्छा था नो डाउट, उस बच्चे ने बोला कि मैडम अगर उसमें कोई भी स्टैटिक डिवाइस नहीं है तो लेकिन उसमें एक साउंड प्रोड्यूस होती है, एक आवाज आती है ट्रांसफार्मर में। ये क्वेश्चन हालांकि मशीन का है, लेकिन बच्चे ने पूछा था, मशीन भी मैं ही आपको पढ़ाऊंगी तो मैं अभी क्लियर करे देती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। तो मेरे को एक बात बताओ, क्वेश्चन अच्छा है, आवाज आती है, क्यों आती है वो आवाज? बताइए कि क्या बोल रही हूं। अब ट्रांसफार्मर एक स्टैटिक डिवाइस है, आप लोगों ने पढ़ा होगा, बिल्कुल पढ़ा होगा और मानते भी हैं सारे कि ट्रांसफार्मर एक स्टैटिक डिवाइस है, उसमें कोई भी रोटेटिंग पार्ट नहीं है, मान ली। तो फिर भी उसमें क्या होता है, जब वो वर्किंग कंडीशन में है तो उसमें एक वॉइस आती है, एक साउंड आती है, एक नॉइस आती है। क्यों, क्या कारण है उसका, कोई बता सकता है? आप सब इंजीनियर हो ना? ना स्वाति, कैसे लॉस, टेक्निकल जाओ, थोड़ा सा डीप में जाओ। एयर गैप, आधे अधूरे पे पहुंच रहे हो मोनोटेक आप भी।
हाँ जी राहुल भी, देखो आप सबका ना मिला के आंसर बनेगा। देखो क्या होता है, अब थोड़ा सा बता देते हैं, टेक्निकल की बात है, कोई बात नहीं। ट्रांसफॉर्मर का ऐसा डायग्राम सबने बनाया होगा। ये, ये क्या होती है प्राइमरी, ये होती है आपकी सेकेंडरी। बेसिक सा ये तो सबने देखा है। देखो क्या होता है, प्राइमरी पे हम देते हैं अपनी वोल्टेज और यहाँ पे क्या कनेक्ट करते हैं अपना लोड। अच्छा भाई अब देखो, अरे अरे अब सुनो सुनो, मिल गया मुझे, अब सुन लो स्वाति, सुन लो बेटा। देखो इसमें होता क्या है, जब हम प्राइमरी पे अपनी वाइंडिंग्स पे करंट देते हैं, ये बात सच है कि इसमें हमारा ये ट्रांसफार्मर एक स्टैटिक डिवाइस है, ये बात भी सच है, इसमें कोई भी घूमने वाला पार्ट भी नहीं है, ये भी सच है। लेकिन अब इसमें पहली बात, जो वो साउंड प्रोड्यूस होती है उस साउंड को टेक्निकल भाषा में पहली बात कहा जाता है हमिंग। हमिंग ऐसे जी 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 की आवाज आती है, इसको कहा जाता है हमिंग नॉइस। ठीक है, अब ये होती किस वजह से है, एक टेक्निकल फिनोमिना है क्या, मैग्नेटोस्ट्रिक्शन, इसकी वजह से। अब ये क्या चीज मैडम, ये तो कभी पढ़ा ही नहीं, मैग्नेटोस्ट्रिक्शन। और आपको बता दूँ सबको पता है ये, आप लोगों ने अगर थोड़ा सा भी पढ़ा है ना सबको पता है, बस ये नाम नहीं पता था, ये एक अलग बात है। अब सुनो, मैग्नेटोस्ट्रिक्शन होता क्या है, जब हम अपनी एसी सप्लाई इस पे देते हैं, इसमें क्या होता है, फ्लक्स सेटअप हो जाता है भाई। तो ध्यान से देखना भाई क्या होता है, अब थोड़ा सा डीप है, बेसिक है, डीप है। जब ये जो फ्लक्स सेटअप होता है ये कैसे नेचर का होता है, अल्टरनेटिंग। ये जो फ्लक्स सेटअप होगा ये फ्लक्स कैसा होता है, अल्टरनेटिंग नेचर का। अल्टरनेटिंग का क्या मतलब है, इस तरीके का, ठीक है भाई, इसी तरीके के नेचर का होता है। तो देखो क्या होता है, एक साइकिल में यहाँ जीरो, ये आपका पाई बाय टू, ये आपका पाई, एक कंप्लीट साइकिल होने में जो ये फ्लक्स सेटअप हो रहा है, इस फ्लक्स सेटअप के टाइम पे ये जो आपकी कॉइल्स है, या ये कह लो जो ये कोर की शीट होती है, ये क्या होती है, थोड़ी सी कॉन्ट्रैक्ट होती है, एक्सपेंड होती है, कॉन्ट्रैक्ट होती है, एक्सपेंड होती है, कॉन्ट्रैक्ट होगी, एक्सपेंड होगी। तो एक कंप्लीट साइकिल में ध्यान से देखना, एक कंप्लीट साइकिल में जब ये आप सप्लाई देते हो, फ्लक्स सेटअप होता है, ये जो कॉइल्स हैं ये मैग्नेटिज्म अटेन करती हैं, तो उस मैग्नेटिज्म की एक पूरी साइकिल में ये जो कॉइल्स हैं दो बार, दो बार कॉन्ट्रैक्ट होती हैं और दो बार एक्सपैंड होती हैं। इस चीज को यहां से भी समझ सकते हो। देखो पहले ये एक्सपैंड हो रही थी, फिर ये कॉन्ट्रैक्ट हुई, फिर एक्सपैंड हुई, फिर कॉन्ट्रैक्ट हुई। तो ये जो एक्सपैंड और कॉन्ट्रैक्ट में ये जो हल्की सी वॉइस प्रोड्यूस होती है वही आपकी कहलाती है हमिंग नॉइस, वही आपकी सुनाई देती है। पता चल गया? हीजिंग नॉइज भी कह सकते हो, हमिंग भी कह सकते हो भाई। समझ आया ये कि सबको? चेंज इन फ्रीक्वेंसी नहीं होता स्वाति भाई, बोला था कल भी, क्या जा रहे हो बच्चे? क्लियर हो गया सबको? ये ट्रांसफॉर्मर एक कांस्टेंट फ्रीक्वेंसी पे काम करता है। ये तो अभी तो देखो ये छोटे से फंडे बता दिए, तो बीच में टॉपिक आ गया इसलिए बता दिया। मशीन पढ़ाऊंगी ना सारे फंडे हिला दूंगी तुम लोगों के। चलिए मशीन के लिए तो ऐसा बेसिक हिलाऊंगी, याद रखोगे कि कभी इंजीनियरिंग भी पढ़ी थी हमने। बुक अपूर्वा तिवारी को किस चीज के लिए बुक पूछ रहे हो? ऊपर भी एक बच्चे ने पूछा था। चलो भाई चलो आ जाओ अब वापिस अपने टॉपिक पे। डरा नहीं रही बल्कि इंस्पायर कर रही हूँ कि अच्छे से पढ़ाऊंगी। आओ देखो अब इंस्ट्रूमेंट मेजरमेंट सब्जेक्ट पढ़ रहे थे। मेजरमेंट में आपका इंस्ट्रूमेंटेशन ट्रांसफॉर्मर का चैप्टर हमारा क्या हुआ, खत्म हो गया। अच्छा इसके बाद नेक्स्ट आपका टॉपिक जो है, नेक्स्ट चैप्टर कह लीजिए, नेक्स्ट टॉपिक कह लीजिए, क्या इंपॉर्टेंट, बड़ा बड़ा लिखते हैं, CRO. आपको बता दूं, हाँ जी, CRO, CRO इसमें से क्वेश्चन बहुत कम आते हैं भाई, लेकिन इसमें पढ़ने का बहुत कुछ है। जैसे आपका इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफॉर्मर भी था। मेजरमेंट की बुक तो भाई एक के सानी, उससे बढ़िया बुक नहीं कोई, और किसी इंस्टीट्यूट के नोट्स नहीं उससे बढ़िया। जाओ, मैं भी खुला, मैं अपने भी कहती हूँ, मेरे खुद के नोट्स कई जगहों के मिक्सचर हैं, सही बताऊं तो।
लेकिन मेजरमेंट के लिए एक के सानी से बढ़िया बुक मैं नहीं कहती। इतनी मोटी बुक है, ग्यारह बारह सौ पेजों की है, मैं उसको खुद अभी तक अपनी लाइफ में पाँच से छः बार पूरी पढ़ चुकी हूँ। चैप्टर नेम तक रटे पड़े आप तो कि कौन सी बुक कहाँ के लिए है, अगर सही से पढ़ना है तो। और जो ये टेस्ट के लिए पूछ रहे हो, टेस्ट के लिए भाई हाँ मोनोटेक बिल्कुल समझ में नहीं, बिल्कुल डिफिकल्ट है CRO, अब समझ में ना आए ना तो कह जाना। सुनिए <laughs> सुनो भाई सुनो, जो बुक टे, टेस्ट के लिए पूछ रहे हो, एक तो देखो टेस्ट के लिए आपको बता देती हूँ, एक तो मैं भी आ, हमारे vivek sir भी आप लोगों के लिए मैं खुद टेस्ट सीरीज़ लेके आऊँगी, आप वो टेस्ट सीरीज़ भी ज्वाइन कर सकते हो। वो हो वो हो सकता है भाई हमें किसी कारण से मजबूरनवश हमें उसे पेड रखना पड़े, लेकिन मिनिमम फीस रहेगी। आप वो हमारी RRB JE की टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे टेस्ट दे के अपनी प्रैक्टिस कर सकते हो। दूसरा जो बुक पूछते हो, बुक के लिए मैं आपको कहूँगी कि आप कोई भी प्रीवियस ईयर बुक ले लीजिए, चाहे वो आप किसी भी पब्लिकेशन की लो, चाहे वो आप रुक्मणी की लो, प्लेटफॉर्म की लो, यूथ की लो, राकेश यादव की लो, केडी कैंपस की लो, पैरामाउंट की लो, किसी की भी लो, कोई भी, लेकिन टेन ईयर, लास्ट टेन ईयर के पेपर लगा लो बस, ठीक है। CRO नॉर्मलाइजेशन <laughs> देखो भाई, देखो अब CRO, डरो नहीं CRO से, मैं समझाऊंगी, चिंता ना करो। पहले बता देती हूँ, थोड़ा सा पेशेंस रख के चलना बहुत ही डिफिकल्ट है, ये मेजरमेंट का काफ़ी मुश्किल सब्जेक्ट है। और ये एक चीज़ और, हाँ सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो बताना था आज की क्लास में, ये CRO सारे इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट, सारे इलेक्ट्रॉनिक स्टूडेंट देखेंगे, क्योंकि दोनों में है, इलेक्ट्रिकल भी देखोगे, इलेक्ट्रॉनिक्स भी देखोगे। क्लियर है? आपके जो भी इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट हो, इलेक्ट्रॉनिक्स के हो, सबको बुला ली, लीजिएगा। देखो सबसे पहला तो ना इस ये है ही डिफिकल्ट, और इसमें से क्वेश्चन जो पूछता है ना, इसलिए वो पूछता ही नहीं है, सही बताऊं तो, क्योंकि क्वेश्चन जो बनते हैं वो अच्छे खासे डीप के बनते हैं, पूछता ही नहीं है। एक क्वेश्चन तो आया ही हुआ था, CRO stands for, SSC JE में पूछा गया था, CRO स्टैंड्स फॉर, पहले तो इसकी फुल फॉर्म ही लिख लो, cathode ray oscilloscope, cathode ray oscilloscope.
अच्छा ठीक है, अब देखो जो जो पॉइंट बताऊंगी वो वो पॉइंट लिखते जाना और सुनते जाना। CRO सबसे पहली बात ये होता क्या है, किस काम आता है। CRO आपका सबसे मेन जो इसका काम है वेव शेप एनालिसिस का, वेव फॉर्म या वेव शेप एनालिसिस। किसी भी प्रकार की कोई भी वेव शेप है, ट्रायंगुलर है, साइनोसोइडल है, सॉटूथ है, स्क्वायर है, कैसी भी वेव शेप है वो इस पे आपकी ऑब्जर्व की जा सकती है। ये एक डिस्प्ले डिवाइस है। CRO is a display device which is used for the measurement and analysis of different wave shape. CRO क्या है? एक डिस्प्ले डिवाइस है, दर्शाने वाला डिवाइस है जो कि कई सारी वेव शेप के मेजरमेंट के लिए और उनके एनालिसिस के लिए काम आता है। ठीक है, अच्छा दूसरा इसको हम क्या कह सकते हैं, ध्यान से सुनना, इसको हम एक एक्स वाई प्लोटर के नाम से भी जान सकते हैं। किस नाम से? X Y plotter. X Y का क्या मतलब है? अब देखो कोई भी वेव शेप बनाते हो, ये साइनोसोडियल बनाओगे या आप अपनी ये ट्रायंगुलर बनाते हो या ये रेक्टेंगुलर बनाओ, रेक्टेंगुलर बनाओगे या स्क्वायर बनाते हो, कैसी भी बनाओगे, साटूथ बनाओगे, तो कैसी भी वेव शेप बनाओगे, एक क्या लेते हो वाई प्लेन, एक लेते हो एक्स प्लेन। तो इसीलिए कहा है कि ये CRO क्या है, एक एक्स वाई प्लोटर ही है जिसके ऊपर different different wave shape represent की जाती हैं। अच्छा, एक ये बात समझ में आई, और आगे बढ़ो, इतना हो गया, आगे बढ़े। देखो अब बात आती है कि इसका CRO का स्टाइलस कैसा होता है। स्टाइलस, ये क्या शब्द यूज कर दिया मैडम? स्टाइलस, पहले ये बताओ स्टाइलस कैसा होता है, ये तो बाद में बताऊंगी, पहले ये बताओ ये पता भी है कि स्टाइलस क्या होता है? ये बताओ स्टाइलस पता है क्या चीज होती है? ये CRO के अंदर की बातें हैं, बाहर की नहीं है। बाहर तो सिर्फ गोल गोल सर्कल दिखते हैं। ये क्या नाम है, प्रमण नारायण कुशवाहा जी, मैंने अभी ऐसा तो कुछ पढ़ाया ही नहीं कि आपको समझ में ना आया हो। सिंपल सी बात बोली है, CRO की फुल फॉर्म बताई, कैथोड रे ऑसिलोस्कोप। ये है क्या? एक डिस्प्ले डिवाइस है जो कि वेव शेप मेजरमेंट और एनालिसिस के लिए काम आता है, ठीक है। और इसके बाद क्या कहा है कि इसको आप एक सिंपल सा एक्स वाई प्लोटर भी कह सकते हो, सिर्फ इतनी सी बात बोली है। अच्छा अब ये बताओ स्टाइलस क्या होता है, फिर बताऊंगी कि इसका स्टाइलस कैसा है। स्टाइलस नहीं पता, देखो, और आपको बताऊं, आप लोगों ने सबने देखा है। अच्छा, स्मार्टफोन सारे यूज कर रहे हो ना, आप पढ़ रहे हो, स्मार्टफोन भी सारे यूज कर रहे होगे। नहीं नहीं, पर्दा नहीं, स्टाइल, आप लोग स्मार्टफोन या लैपटॉप, कंप्यूटर सारे यूज़ कर रहे हो, तो अगर थोड़ा सा ध्यान दो, पहले, बहुत पहले जब ये स्मार्टफोन की डिस्कवरी हुई थी, ये टच स्क्रीन आए आए थे, तो अगर किसी ने ध्यान दिया हो, ये स्मार्टफोन चलाने के लिए खासकर चाइनीज़ फ़ोनों के साथ आता था, ये फ़ोन है, इसके साथ में एक पेन सी शेप की पेंसिल आती थी या एक छड़ी सी कह लो, जिससे ये स्मार्टफोन ऑपरेट होते थे, ये टच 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 करे जाते थे। याद है? याद है? उसी को कहा जाता है स्टाइलस। बता रही हूँ, सुन लो। स्टाइलस क्या होता है कि जो पेन या पेन शेप का, या फिर कहिए सिलेंड्रिकल शेप का ना, पेन शेप कहिए, एक पेन की शेप का एक आपका क्या इंस्ट्रूमेंट जो कि डिजिटल डिवाइसेस के ऊपर कुछ लिखने के काम आता है, वो कहलाता है उसका स्टाइलस। ठीक है, बात समझ में आई? स्टाइलस क्या बता रही हूँ कि स्टाइलस क्या है, एक पेन शेप का इंस्ट्रूमेंट है जो कि किसी भी डिजिटल डिवाइस या टच स्क्रीन डिवाइस जैसे कि मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, इन पर लिखने के काम आता है, वो कहलाता है उस डिवाइस का स्टाइलस। जैसे आप लोगों ने देखा भी होगा, पहले जब फ़ोन बने थे नए नए स्मार्टफोन, तब उंगली से टच ना करके ये छड़ आती थी, एक पेन की स्टिक आती थी, वो स्टिक से नंबर दबाए जाते थे, उसका यूज किया जाता था। ठीक है, ये होता है आपका स्टाइलस। अच्छा, अब बात आ गई, अब यहां से देखो, थोड़ा सा समझो, स्टाइलस का मतलब क्या हुआ कि जो एक उस डिवाइस के ऊपर आपको आउटपुट इंडिकेट करने वाला पॉइंट, इसको थोड़ा सा समझो। ये पेन का आपको मैंने एग्जाम्पल दिया था, ये आपको एग्जाम्पल दिया है, तो अब इस स्टाइलस को CRO में समझना है कैसे। ठीक है, देखो स्टाइलस समझ आ गया। अब इसका स्टाइलस जरूरी नहीं है हर डिवाइस का स्टाइलस ये आपका पेन की शेप का होगा, ये आपको समझाने के लिए बताया था। CRO का स्टाइलस कैसा होता है? हाँ बिल्कुल रहता है अंशु कुमारी, रहता है, सब में रहता है। स्टाइलस देखो अब क्या चीज है, इसका CRO का क्वेश्चन पूछ लेता है, CRO का स्टाइलस कैसा होता है। इसका जो स्टाइलस है जो प्लोटर पे दिखेगा आपको, प्लोटर क्या होता है, जिस पे आपको शेप दिखेगी, जिसे स्क्रीन भी कहते हो, ठीक है। आपका CRO का स्टाइलस एक ल्यूमिनस स्पॉट के रूप में होता है।
क्या बोल रही हूँ, कोपा में चैप्टर है आईटीआई, लिख लेना कि इसका स्टाइलस कैसा होता है, एक ल्यूमिनस स्पॉट के रूप में। Stylus of a CRO is a luminous spot. Lumin, अब ये बताऊं, ये भी आप लोगों ने देखा होगा कई कई जगहों पे। अब ये भी बताती हूँ कैसे। कभी भी ये जो आप लोग बीमार हुए हो कभी भी, या आ, कहीं भी ये हड्डी टूटी है या हॉस्पिटल में गए होगे, एक्सरे मशीन देखी है, एक्सरे मशीन होगी या फिर आपका इवन अल्ट्रासाउंड मशीन होती है, या वो कोई भी मशीन जिसमें आपकी जो ये यूज़ होती है आपकी नसें देखने के लिए, पल्स रेट के लिए चेक होती है। तो अगर आपने उसमें ध्यान दिया हो तो वो भी क्या होता है, एक आपकी डिस्प्ले स्क्रीन आ रही होती है, उसमें ऐसी ऐसी वेव शेप आ रही होती है। और ध्यान देना कभी उसमें जो वेव शेप आ रही होती है उसमें कई कई जगह पे ना एक आधी पॉइंट पे, एक पर्टिकुलर पॉइंट पे ये डॉट घूम रही होती है, एक हार्ड, एक डार्क कलर की, येलो कलर हो जाता है या कोई भी कलर की एक डॉट घूम रही होती है। जैसे जैसे वो डॉट घूमती है वैसी वैसी वेव शेप आती चली जाती है। वो जो ये डॉट है, यही डॉट इसका कहलाता है ल्यूमिन, इसका स्टाइलस, और इसको हम कहते हैं ल्यूमिनस स्पॉट। ठीक है, बात समझ आई? हाँ बिल्कुल। ये जो टीवी का कह रहे हो बहुत अच्छे है, टीवी में भी यही CRO, टीवी की जो पिक्चर ट्यूब होती है ना, ये भी बता देती हूँ चलो। टीवी की जो पिक्चर ट्यूब होती है वो आपकी एक टाइप की CRO ही है, लेकिन उसमें सिर्फ थोड़ा सा फर्क है, वो भी अभी बताऊंगी। बच्चे मैं तो पूरी एनर्जी से पढ़ाती हूँ, मैं अपना पूरा जोश लगा के पढ़ाती हूँ, तुम लोग इसको कहते हो नवीन कुमार चौधरी, इसका भी मजाक बनाते हो तुम लोग, तुम लोग साथ देते नहीं हो, मैं तो अपनी पूरी ताकत लगा रही हूँ, तुम लोग तो साथ दो। चलो ये समझ में आया, इसका एक पॉइंट और क्लियर हुआ कि इसका स्टाइलस कैसे होता है। अच्छा अब इसके बाद आ जाओ नेक्स्ट, इसके बाद आ जाओ CRO, किसी भी CRO का, हाँ जी सीआरटी टीवी, अभी आजा मोनोटेक, अभी बताती हूँ सीआरटी क्या होता है, मजा आएगा पढ़ाने में, ये तो सारे कंसेप्ट हिलेंगे तुम लोगों के। हाँ हाँ बिल्कुल भाई बिल्कुल, सब्र करो सब्र करो। ये उदय राज सीआरटी सब पढ़ाऊंगी, टीवी का भी बताऊंगी, कोई दिक्कत नहीं है, सब्र तो करो बेटा, पढ़ो तो सही।
चलिए देखिए, किसी भी CRO का आपको बता दूं, CRO भी हमारे कई सारे टाइप के होते हैं। CRO भी हमारे कई सारे टाइप के होते हैं, general purpose, double screen, multi storage type के, वो आपको कई उसकी टाइप्स में नहीं जाना, हम अपने नॉर्मल जनरल पर्पस CRO की बात करेंगे, ठीक है। जनरल पर्पस CRO की बात करेंगे तो उसमें किसी भी CRO, वैसे आपका जनरल पर्पस हो या कोई भी CRO हो, उसका जो सबसे मेन पार्ट है, या ये कह लीजिए किसी भी CRO का हार्ट, किसी भी CRO का हार्ट जो है वो है उसकी CRT। वो क्या है उसकी CRT, cathode ray tube. CRT क्या है लिख लेना, कैथोड रे ट्यूब, ठीक है। अरे डरा डरू नहीं रही, पढ़ो, मजे से पढ़ा रही हूँ, मजा आता है मुझे भी ऐसे पढ़ाने में डीपली, तुम लोग भी पढ़ो। देखो ये चीज याद रख लेना कि अगर जैसे तुम्हारे शरीर में से अगर मैं दिल निकाल दूं क्या बचेगा? तुम्हारी बॉडी में से दिल निकाल दूं क्या बचेगा तुम्हारा? कुछ भी नहीं, मर जाओगे। ऐसे ही CRO का है, CRO का सबसे मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है CRT, ये निकाल दिया CRO खत्म, ठीक है। ऐसे ही ये CRT आपकी, चलो बता देती हूँ बच्चे जो उछल रहे थे, टीवी में भी यूज होती है, लेकिन टीवी में जो ट्यूब यूज होती है उसमें उसके डिफ्लेक्शन का डिफरेंस आता है, वो डिफरेंस भी अभी बताऊंगी। अच्छा बनाऊं CRT या दिखा दूं तुम्हें? तो बता बनाना है भाई, मैं बना के दिखाऊं या ऐसे ही दिखा दूं? चलो बना देती हूँ। बनाओ एक CRT डायग्राम बनाओ, क्योंकि बनाऊंगी ना तो ज्यादा सही रहेगा। एक इस तरीके से। तुम लोग भी बनाओ भाई साथ साथ, तुम लोगों के लिए ही बना रही हूं मैं। इस तरीके से बनाओ। बनाओ इसको भाई, साथ साथ बनाते जाओ। हाँ बना के ही दिखा रही हूँ, साथ साथ बनाते जाओ तुम भी फिर।
बनाओ भाई इसको जल्दी से, मोदी ये बनाओ जल्दी से। इसमें से यहाँ से निकालते जाना, जल्दी बना लो भाई इसे। मोनोटेक रुक जा भाई मेरे, रुक जा, सारे कलर निकालूँगी, चिंता ना कर। इसको भर लेना बेशक। इसको फिलअप कर लेना पूरा, डिफरेंस दिखाने के लिए है ये। एक्वाडो कोटिंग कहते हैं इसको, मैंने लिख भी दिया है। जल्दी बनाओ भाई।
और क्या लिखूं भाई, ऊपर लिख दें। लो भाई जल्दी से बनाओ, ये पूरी बना दी तुम्हारी। टाइम हो गया क्या? ये यहाँ पे लिख देती हूँ। ये वर्टिकल प्लेट हो गई, ये नीचे लिख रही हूँ, दिख रहा होगा आई होप। हाँ हो गई सबकी नेमिंग। कौन से? हाँ भाई ये बनाओ फटाफट से। स्पेसशिप लग रहा है, स्पेसशिप नहीं है भाई, ये सीआरटी है। पता है इसको पूरे को यहाँ से, ये कैथोड से लेके यहाँ तक कलेक्टिवली कहते हैं इलेक्ट्रॉन गन। ये बेस हो गया, पिन हो गई, कैथोड हो गया, हीटर हो गया, ग्रिड हो गया, pre electron pre accelerating, focusing, accelerating, vertical. हाँ ये हो गया भाई पूरा। बनाओ इसे जल्दी से। ये पूरी एक सीआरटी है, बहुत क्लियर इमेज बनी है भाई। हाँ रुक जा भाई मेरे, प्रोब कहाँ रहेगा? वो एक्स्ट्रा असेसरीज हैं जो इसके साथ यूज की जाती हैं। अभी बोला था बीच बीच में मिक्सिंग ना कराओ, तुम्हारी तरह अगर मैं सिर्फ तुम्हारे क्वेश्चनों का आंसर देने लगी ना, बीच बीच में से बताने लगी कि हाँ ये ये होता है, ये ये होता है, फिर तो कंसेप्ट पता होगा ही नहीं, फिर तो किसी को समझ ही नहीं आएगा मैडम क्या बोल के चलेगी, क्या पढ़ा के चलेगी। इसीलिए शुरू से लास्ट तक जाने दो, फिर अगर तुम्हें लगे कि नहीं कुछ रह गया तो दस बार पूछो, बीस बार पूछो, मना ही नहीं है।
बिल्कुल निकलते हैं इलेक्ट्रॉन। देखो भाई एक चीज और बता देती हूँ, हो गया होगा सबका, जिसका नहीं हुआ बेशक से आप अपने फोन का स्क्रीनशॉट ले लेना, देख के दोबारा बना लेना, ठीक है। एक चीज और देखो भाई, अब मेरी बात सुनो, ये जो मैंने आपको इसमें ना कई सारी वोल्टेजेस यूज होंगी वो अभी बताऊंगी। इसमें ये जो आपके एनोड लिए हैं, एनोड है, ये आपकी हॉरिजॉन्टल वर्टिकल प्लेन प्लेट है, इस पे क्या है, कई सारी वोल्टेजेस आएंगी। ये जो मैंने आपको अभी डायग्राम दिखाया है बना के, ये जो डायग्राम है, ध्यान से सुनना, ये जो डायग्राम है आपका, ये सिर्फ और सिर्फ मैंने आपका सीआरटी का बनाया है। ये इस सी आर, ये पूरा CRO नहीं है। इस सीआरटी के साथ ध्यान से सुनना, इस सीआरटी के साथ इस वर्टिकल प्लेन पे, इस वर्टिकल प्लेट पे कई सारे वर्टिकल एम्पलीफायर की मदद से, ध्यान से सुन लेना, इस वर्टिकल प्लेट पे कई सारे वर्टिकल एम्पलीफायर की मदद से हमारा सिग्नल वोल्टेज अप्लाई की जाती है। फिर उस वोल्टेज में से सिंक्रोनाइजर एम्पलीफायर की मदद से हमारी हॉरिजॉन्टल प्लेट पे भी वोल्टेज दी जाती है। अच्छा, ये सुनते जाओ बस अभी। और इसके बाद ये जो आपके एनोड है, इन एनोड पे भी ध्यान से सुनना, इन एनोड पे भी एक हमारी सा टूथ वोल्टेज शेप दी जाती है, सा टूथ वोल्टेज शेप दी जाती है। ऐसे ही ये आपका हीटर है, कैथोड है, इन पे भी अलग-अलग वोल्टेज दी जाती है with the help of a very very another circuit, वो भी अभी आपको बताऊंगी, ठीक है, वो भी अभी बताऊंगी। अभी के लिए पहले ये सीआरटी काम कैसे करती है, क्योंकि अगर ये सीआरटी काम कैसे करती है, इसमें क्या है ये समझ में आ गया ना, तो आपको CRO समझ में आ जाएगा। अभी जो मैं आपको बताऊंगी वो काम समझते जाना, ये मत पूछना कि मैडम ये वोल्टेज कहाँ से आई, वो वोल्टेज कहाँ से आई, क्योंकि कल मैं आपको एक पूरा CRO का जनरल ब्लॉक डायग्राम दिखाऊंगी। इसके साथ ये तो एक छोटा सा डायग्राम है, उसमें उस जो आपको CRO का जनरल डायग्राम दिखाऊंगी उसमें ये सीआरटी मात्र इतनी सी है, इसके साथ कई सारे एक्स्ट्रा डिवाइस जोड़े जाते हैं, वो भी पढ़ाऊंगी, टेंशन नहीं लेना, लेकिन पहले ये समझ लो, ठीक है। देखो इसमें होता क्या क्या है, किसी भी सीआरटी का ध्यान से सुन लेना, किसी भी सीआरटी के सबसे चार पांच मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है, वो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट कौन कौन से हैं वो नाम लिख लो, ये बना भी लो और लिख भी लो। सबसे पहला किसी भी सीआरटी का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट जो है, सबसे पहला है इलेक्ट्रॉन गन असेंबली। मैं ऊपर लिख रही हूँ, पहला क-, इस सीआरटी का, ये सीआरटी क्या है, CRO का पार्ट है, और इस सीआरटी के भी कुछ पार्ट्स हैं। ध्यान से सुनना क्या बोल रही हूँ। कौन मेरे नोट्स अपडेट करता है टेलीग्राम पे भाई, मैंने ही नहीं देखे। बिल्कुल आओ हिम स्टडी ऑफिस आओ, बिल्कुल आओ, मना नहीं है। अच्छा सुनिए क्या बोल रही हूँ, ये सीआरटी आपके देखो जैसे अभी मैंने बताया था हार्ट क्या है, आपके किसी भी ह्यूमन बॉडी का दिल क्या है, सब मतलब अगर वो नहीं है तो आपकी जिंदगी खत्म। लेकिन उस दिल के अंदर भी तो बहुत कुछ होता है, जैसे उसके अंदर नसें जा रही हैं, ठीक है, देखो मैं बायो की नहीं हूँ, हो सकता है गलत भी हो रहा हो, लेकिन उस दिल के अंदर भी काफ़ी कुछ होता है, ब्लड सर्कुलेट करता है, उसके अंदर काफ़ी सारी नसें भी हैं, ठीक है। ऐसे ही ये सीआरटी क्या है, सीआरटी आपकी CRO का हार्ट है, लेकिन इस सीआरटी में भी कई सारे मेन पार्ट हैं। तो सबसे पहला मेन पार्ट उसका क्या है, इलेक्ट्रॉन गन असेंबली, ठीक है। दूसरा मेन सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट लिख लो, डिफ्लेक्शन प्लेट असेंबली। दूसरा क्या है, डिफ्लेक्शन प्लेट असेंबली। तीसरा मेन पार्ट लिखिए, फ्लोरोसेंट स्क्रीन। फ्लोरोसेंट का क्या मतलब है ये भी बताऊंगी, फ्लोरोसेंट स्क्रीन। चौथा मेन इंपॉर्टेंट इसका पार्ट लिखिए, ग्लास एनवलप, ग्लास एनवलप। और पांचवा लिखिए बेस। देखो ये है बेस, इसके बाद ये बाहर वाला ग्लास का बना है, ये आपको बताया है इलेक्ट्रॉन गन असेंबली, ये डिफ्लेक्टिंग प्लेट और ये आपकी फ्लोरोसेंट स्क्रीन। ये मेन पांच हिस्से हैं, ठीक है, बात समझ में आई। अब ये काम कैसे करती है, ये पांच हिस्से क्या कैसे रोल करते हैं, ये और बताऊंगी आपको, ठीक है। ये अब शुरू करूंगी ना तो खत्म नहीं हो पाएगा, इसलिए टाइम हो चुका है, कल बताऊंगी। एक चीज और सुनना भाई, ये डायग्राम कल जो रेगुलर स्टूडेंट फॉलो कर रहे हो, ये डायग्राम कल सबकी नोटबुक में होना चाहिए, क्योंकि अगर ये डायग्राम नहीं होएगा समझ में नहीं आएगा। मैं ये डायग्राम दोबारा नहीं बनाऊंगी, पहले कह देती हूँ। ये आप इसको प्रॉपर बना लीजिए, बेटर रहेगा, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही। आप लोग अपना काम करो, लाइक करो, शेयर करो दोस्तों के साथ, अपनी नॉलेज को अपने तक मत रखो, ज्ञान बढ़ रहा है अपने दोस्तों को भी दो।